साइज इंक्रीज हो सकता है। अभी मैं आपको जूम करके थोड़ा दिखाता हूँ। जैसे आप इसको जूम करके देखोगे तो आप ये चीज़ चेक कर सकते हो कि इसके कहीं से भी पिक्सल नहीं फट रहे हैं। जब पिक्सल फट जाते हैं ना, क्वालिटी थोड़ी बेकार हो जाती है, तो आप वो चेक कर सकते हो इसके पिक्सल कहीं से भी नहीं फट रहे हैं, पिक्सल भी इसके बहुत अच्छे आ रहे हैं। तो इस तरीके से आप थंबनेल, फोटो, बैनर, लोगो, इन सभी चीज़ों के जो साइज को इंक्रीज कर सकते हैं। ये बहुत आसान सा तरीका मैंने आपको बताया। हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब बहुत अच्छे से होंगे। दोस्तों अगर आपको एक पिक्चर की, थंबनेल की, फोटो की, लोगो की, बैनर की, ये सब चीज़ों की अगर आपको क्वालिटी को इंक्रीज करना है, एक hd क्वालिटी में आपको फोटो को सेव करना है, तो मैं आपको एक बहुत आसान सा तरीका बताने वाला हूं। उस आसान से तरीके से आप अपने पिक्चर की क्वालिटी को इनहेंस कर सकते हैं। सबसे पहले एक बात समझो, जब आप यूट्यूब पर किसी भी, अ, थंबनेल को अपनी वीडियो पर लगाते हो, अपलोड करते हो, तो क्या होता है, उसकी जो क्वालिटी होती है ना, अपलोड करने के बाद वो थोड़ी डाउन हो जाती है। डाउन होने के बाद क्या होता है, वो थंबनेल ज़्यादा अच्छा नहीं दिखता है और लोग उस पर ज़्यादा क्लिक नहीं करते। लेकिन जब आप इंस्टाग्राम चलाते हैं, इंस्टाग्राम पर कोई भी अपनी फोटो को अपलोड करते हो तो वो केबी में होती है। अपलोड करने के बाद क्या होता है, कोई भी प्लेटफॉर्म हो, जब उस पर हम कोई भी पिक्चर को अपलोड करते हैं तो उसकी जो क्वालिटी होती है ना, वो थोड़ी सी डाउन हो जाती है। और डाउन होने की वजह से क्या होता है कि उसकी जो क्लियरिटी में कुछ मजा नहीं आता है, वो अलग ही दिख जाती है कि यार ये एक बेकार क्लियरिटी में है। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक ऐसी चीज बताने वाला हूं, एक ऐसा एप्लीकेशन बताने वाला हूं। उस एप्लीकेशन की मदद से आप क्या कर सकते हैं कि थंबनेल हो या लोगो हो या फिर, आ, आपने यूट्यूब बैनर बना रखा हो या फिर आपको कोई फेसबुक बैनर हो या फेसबुक लोगो हो या आपकी कोई भी पुरानी फोटो, न्यू फोटो हो, आप उसको सिर्फ एक क्लिक में इन्हेंस कर सकते हैं। उसकी जो क्वालिटी है ना, उसको आप बढ़ा सकते हो। मान लीजिए अगर आपके पास कोई 100 या 150 केबी की, यानी वो सिर्फ केबी की अगर आपके पास कोई पिक्चर है तो आप उसको 7-8 एमबी तक में कन्वर्ट कर सकते हैं सिर्फ एक सेकंड के अंदर। और बहुत ही ईजी और आसान सा तरीका बताऊंगा, कोई भी उसको आसानी से यूज कर सकता है। और अगर आपका एक यूट्यूब चैनल है और यूट्यूब चैनल के लिए आप थंबनेल बनाते हो, जब आप थंबनेल बना लेते हो तो आप एक चीज़ को नोट करना कि जब आप थंबनेल को लगा करके अपलोड करते हो ना, तो उस थंबनेल की जो क्वालिटी होती है ना, वो डाउन हो जाती है। क्योंकि यार एक तो पहले ही आप जो थंबनेल बनाते हो आप लोग, तो पहले ही बहुत डाउन थंबनेल बनाते हो, मतलब उसकी जो साइज होता है ना बहुत डाउन हो जाता है। कुछ केबी में या कोई बनाता है एक एमबी में या डेढ़ एमबी में थंबनेल बनाते हो आप, उसको जब आप अपलोड करते हो तो उसकी जो क्वालिटी होती है ना और ज़्यादा डाउन हो जाती है और फिर उसके जो पिक्सल वगैरह होते हैं वो फट जाते हैं। फिर वो यूट्यूब पर कोई ज़्यादा खास नहीं लगता, लोग उस पर क्लिक नहीं करते, क्लिक नहीं करेंगे तो व्यूज़ भी नहीं आएंगे। यार जो तरीका मैं आपको बता रहा हूँ आप भी इस तरीके को यूज कर सकते हैं। आप मेरे थंबनेल देख सकते हैं, मैं भी उसी तरीके से थंबनेल की क्वालिटी को इंक्रीज करता हूं, आप भी कर सकते हैं। कौन सा वो एप्लीकेशन है, कैसे कर सकते हैं, तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन यार वीडियो को स्टार्ट करने से पहले यार चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया ना दोस्तों, तो यार चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो और वीडियो अगर अच्छी लगे तो यार वीडियो को भी लाइक कर देना, क्योंकि यार आप बाद में वीडियो को तो लाइक करना भूल ही जाते हो। तो भाई वीडियो को भी लाइक कर दो और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो। और अगर आपको कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है आपका, कुछ पूछना चाहते हो तो उसके लिए मुझे बाद में कमेंट कर सकते हैं। और अगर आप पे कोई यूट्यूब चैनल नहीं बनाना आता, वीडियो अपलोड नहीं करनी आती, तो उसी से रिलेटिव सभी वीडियो मैंने इसी चैनल पर अपलोड कर रखी है, वहां से जाकर के आप सभी वीडियो को यार वॉच कर सकते हो। यार आप एक दूसरे को सपोर्ट करना चाहिए, जो छोटे क्रिएटर्स है, बड़े क्रिएटर्स है, सबको सपोर्ट करना चाहिए।
आज आप किसी को सपोर्ट करोगे तो कल कोई आपको भी सपोर्ट करेगा, तो इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखना है। नेगेटिविटी नहीं रखनी है, सिर्फ माइंड में पॉजिटिव ही रहना चाहिए माइंड, और उसी तरीके से यूट्यूब पे काम करना चाहिए, ठीक है। तो चलिए मैं बताता हूँ किस तरीके से आप अपनी पिक्चर की क्वालिटी को इन्हेंस कर सकते हैं, वो भी चुटकियों में। तो चलिए मैं बताता हूँ किस तरीके से आप पिक्चर की क्वालिटी को बढ़ा सकते हो, ठीक है। अगर आप इंस्टाग्राम यूज़र है, इंस्टाग्राम चलाते हैं, वहाँ पे अपने photo वगैरह को डालते हो, तो उसकी अगर Clarity नहीं आती है ना, तो भाई आज के बाद Clarity आने वाली है, बहुत अच्छी Clarity आने वाली है। बस वीडियो को यार लास्ट तक देखना है, कंप्लीट देखना है यार, कहीं भी वीडियो को मिस नहीं करना। वीडियो को मिस करोगे समझ में नहीं आएगी, फिर आप कमेंट करोगे भैया वो चीज़ ऐसी थी वैसे थी समझ में नहीं आई, तो समझ में आएगी कहाँ से जब आप वीडियो को कंप्लीट नहीं देखोगे। तो वीडियो को यार कंप्लीट देखना, कहीं भी मिस नहीं करना, ठीक है। तो आपको क्या काम करना है, सबसे पहले आपको पिक्सार्ट को ओपन कर लेना। अब मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, जो लोग पिक्सार्ट को चलाते हैं, यूज़ करते हैं, वो उस गलतफहमी में ना रहें जो आप समझ रहे हो। मतलब आप सोच रहे हो कि पिक्सार्ट को आप भी यूज़ करते हो तो इसलिए आप ऐसे कर सकते हो। मैं जो तरीका आपको बताने वाला हूँ ना, वो तरीका बिल्कुल अलग हटके है और एक यूनिक तरीका है। उसी तरीके से मैं आपको बताऊंगा कि इस तरीके से आपको पिक्चर की जो क्वालिटी है आप उसको इंक्रीज, इंक्रीज कर सकते हैं, वो बिल्कुल डिफरेंट है, ठीक है। तो जो मैं तरीका बताऊंगा आपको उसको फॉलो करना है। पिक्सार्ट को ओपन करने के बाद आपको एक काम करना है, पहले मैं आपको एक पिक्चर दिखा देता हूँ, थंबनेल दिखा देता हूँ जो मेरे पास पहले से ही है, उसका साइज आपको दिखा देता हूँ कि उसका साइज क्या है, ठीक है। तो आ, उसके लिए आपको क्या काम करना है, मैं गैलरी में जा करके उसका साइज दिखा देता हूँ। तो गैलरी में जाना है, गैलरी में जाने के बाद मेरे पास ये एक आ, पहले से थंबनेल है। पहले मैं आपको उसका साइज दिखाता हूँ। जैसे आप उसके साइज पे क्लिक करेंगे आप देखेंगे ये साइज एक सौ चौहत्तर के बी का है, यानी कि एक एम बी के अंदर एक हज़ार चौबीस के बी होती है और ये कुल एक सौ चौहत्तर के बी का। अब आप ही बताइए, अगर मैं इस थंबनेल को अपने जो वीडियो पे लगाता हूं तो आप ही बताइए इसकी क्वालिटी जो है डाउन होगी या अप होगी। इसकी क्वालिटी तो बिल्कुल बेकार हो जाएगी, कोई भी इस पर क्लिक नहीं करेगा इस थंबनेल पे, ठीक है, देख सकते हो। उसके बाद मेरे पास एक photo है, अगर आप इंस्टाग्राम फेसबुक कहीं भी photo को अपलोड करते हो तो मेरे पास एक photo भी है। इस photo के अगर मैं साइज को आपको दिखाऊं तो इसका साइज देखिए, इस photo का जो साइज है, इस photo ka size सात सौ चवालीस के बी है, यानी एक एम बी भी इस photo ka size नहीं है। अब हमें इन दोनों को इंक्रीज करना है, ये हमारे पास पहले से है, हमें या हमने एडिट किया है, अब हमें इनको इनकी क्वालिटी को इंक्रीज करना है। किस तरीके से इंक्रीज कर सकते हैं, तो मैं हमने अभी पिक्सार्ट को ओपन किया। ओपन करने के बाद आपको क्या काम करना है, आपको यहाँ पे कॉर्नर में टैप करना है। जैसे ही आप कॉर्नर में टैप करोगे ऊपर आपको सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको सेटिंग पे टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ पे एक आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा जहाँ पे लिखा हुआ है मैक्स image साइज, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इसके बाद जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जिससे आपकी पिक्चर की क्वालिटी इन्हेंस होती है, वो अभी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो पहले आपको उस पर टैप करना है। टैप करने के बाद आपको यहाँ पे बहुत सारे साइज दिखाई दे जाएंगे, जहाँ पे लिखा हुआ है दो मेगापिक्सल, four point one megapixel, six point three megapixel, इस तरीके से बहुत सारे यहाँ पे साइज है। तो आपको क्या काम करना है, जो सबसे ज़्यादा साइज है ना आपको उस पर टैप करना है। जो सबसे नीचे लिखा हुआ है ट्वेल्व मेगापिक्सल, तो आपको उस पर टैप करना है। टैप करने के बाद आपको यहाँ से ओके कर देना। उसके बाद आपको बैक चले जाना है। बैक जाने के बाद नीचे देखेंगे आप प्लस का आपको आइकन दिखाई देगा, आपको इस पर टैप करना है। टैप करने के बाद आपको क्या काम करना है, आपको एडिट Photo पे चले जाना है। Photo पे जाने के बाद पहले मैं आपको थंबनेल का जो साइज है ना उसको बढ़ा के दिखा देता हूँ। तो थंबनेल पे आपको टैप करना है, ठीक है। जैसे ही आप थंबनेल पे टैप, टैप करोगे तो उसके बाद आपको क्या काम करना है, उसके बाद आपको टूल्स पे जाना है। टूल पे जाने के बाद यहाँ पे लिखा हुआ है नीचे रिसाइज, आपको रिसाइज का एक ऑप्शन मिल जाएगा, आपको उस पर टैप करना है। टैप करने के बाद आपको यहाँ पे, अ, टाइप करना है, अपनी तरफ से आपको टाइप करना है। यहाँ पे लिखना है आपको फाइव ट्रिपल जीरो यानी 5000 आपको यहाँ टाइप करना और रिसाइज पे टैप कर देना। जैसे आप रिसाइज पे टैप करोगे तो ये अपनी तरफ से एक साइज आपको रेकमेंड करेगा इस, अ, थंबनेल के हिसाब से, ज़्यादा से ज़्यादा जो होता है वो आपको रेकमेंड करेगा, वो आपको यहाँ पे डाल देना। जैसे ये यहाँ पे रेकमेंड कर रहा है इसको मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। तो जो इसने रेकमेंड किया था साइज वो मैंने यहाँ पे डाल दिया। अब मैं इसको रिसाइज पे टैप कर दूंगा। टैप करने के बाद भी अभी भी ये कंप्लीट नहीं हुआ है। अब इसके बाद देखो जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसके बाद आपको क्या काम करना है, आपको थोड़ा सा आगे चले जाना, आपको ड्रॉ का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएगा, आपको उस पर टैप करना है। जैसे ही आप ड्रॉ पे टैप करोगे, टैप करने के बाद आपको क्या काम करना है, आपको ये, अ, जो थंबनेल है सामने आ जाएगा, इस पर आपको ऐसे कुछ थोड़ा बहुत स्क्रैच कर देना, मतलब इसको एडिट नहीं करना है, ऐसे थोड़ा बहुत इसको स्क्रैच कर देना है। स्क्रैच करने के बाद आपको क्या काम करना, ऊपर लेयर का ऑप्शन आपको दिखाई देगा, ठीक है, आपको लेयर पे टैप करना है। जैसे आप लेयर पे टैप करोगे फिर इस लेयर को नीचे, नीचे वाले लेयर को ऊपर की तरफ कर देना है, ठीक है। ऐसे करने के बाद फिर लेयर पे टैप करना, वो साइड में हो जाएगी। उसके बाद आपको क्या काम करना, थ्री डॉट का ऊपर ऑप्शन दिख रहा होगा, थ्री डॉट पे टैप करना है। टैप करने के बाद सेव इमेज पे टैप करना है आपको। जैसे आप सेव इमेज पे टैप करोगे यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन दिख जाएंगे, जेपीजी, पीएनजी, पीडीएफ। तो आपको पीएनजी में सेव करना, ध्यान रखना आपको इसको पीएनजी में सेव करना। जैसे आप इसको पीएनजी में सेव करोगे उसके बाद मैं आपको इस थंबनेल की जो क्वालिटी है ना कितनी हुई है वो मैं आपको एक बार चेक करा देता हूँ गैलरी के अंदर जाके, ठीक है। तो आपको यहाँ से गैलरी में आ जाना है। जैसे आप गैलरी में आते हैं तो मैं एक बार चेक करा देता हूँ। जैसे मैं चेक करा देता हूँ, ये हमारी पहली पिक्चर है जिसकी अपने क्वालिटी मैंने अभी आपको दिखाई थी एक सौ चौहत्तर के बी है, ठीक है। और अभी जो हमने एडिट करी है, अभी जो हमने साइज को इंक्रीज करा है, अभी ये वो दोनों पिक्चर है। मैं पहली पिक्चर ले लेता हूँ। अब मैं इसका साइज आपको दिखाता हूँ। जैसे आप इसका साइज देखेंगे six point four zero M B, इस लगभग साढ़े छः एम बी इसका साइज इंक्रीज हो गया। अब आप इसकी अगर, अ, इस थंबनेल को अगर थोड़ा बहुत जूम करके भी देखोगे तो इसकी जो क्वालिटी है ना वो बिल्कुल भी नहीं फटेगी, इसकी क्वालिटी बेकार नहीं है, इसकी जो पिक्सल है वो बिल्कुल भी नहीं फटेंगे, बहुत अच्छी क्वालिटी में सेव हुआ। अभी आपको मैं Photo दिखाता हूँ जो सबसे ज़्यादा, इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक बार मैं आपको Photo दिखा देता हूँ कि Photo भी, Photo का जो साइज़ है वो भी इंक्रीज हुआ है या नहीं हुआ है, ठीक है। अब हम क्या काम करते हैं, अब हम एक Photo उठा लेते हैं, उस Photo के साइज को भी इंक्रीज करके देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ से हम एक Photo ले लेते हैं। Photo लेने के बाद आपको क्या काम करना है, जो मैंने आपको मेगापिक्सल वगैरह बताया था ऑप्शन, आपको उसको फुल पे कर लेना है। फुल पे करने के बाद आपको क्या काम करना है, आपको टूल पे जाना है, रिसाइज पे जाना है, सेम ऐसे ही, और यहाँ पर फिर से आपको 5000 यहाँ पे टैप कर देना। जैसे आप 5000 टैप करोगे तो यहाँ ये आपको एक साइज रेकमेंड करेगा, वो आपको यहाँ पे डाल देना है, ठीक है।
उस साइज़ को डालने के बाद आपको फिर से एक काम करना है, आपको जाना है आगे ड्रा पे। ड्रा पे जाने के बाद आपको फिर से ऐसी स्क्रैच करना है, फिर आपको लेयर पे टैप करना है। लेयर पे टैप करने के बाद आपको ऊपर की लेयर नीचे, नीचे की लेयर को ऊपर कर देना। फिर से आपको थ्री डॉट पे टैप करना है और आपको सेव पिक्चर पे टैप करना है। और जैसे यहाँ पे तीन ऑप्शन आपको मिलेंगे, फिर से आपको सेव पीएनजी पे टैप करके सेव कर देना है इसको, ठीक है। उसके बाद आपको क्या काम करना है, आपको फिर से गैलरी में चले जाना है। जैसे आप गैलरी में जाएंगे, मैं आपको एक बार चेक करा देता हूँ। तो गैलरी में जाने के बाद जो हमारी पहली पिक्चर थी, पहले मैं उसका साइज़ आपको फिर से दिखा देता हूँ दोबारा से। हम इसका साइज़ देखेंगे सात सौ चवालीस के बी, यानी जो पहली पिक्चर थी हमारी ये सात सौ चवालीस के बी इसका साइज़ है। अब हमने जो इंक्रीज़ किया है साइज़, अब हम उसको चेक करते हैं। ये वाली पिक्चर है जिसका हमने साइज़ अभी इंक्रीज़ किया है। तो अगर मैं इसके साइज़ को चेक करूँगा तो इसका साइज़ साढ़े चार एम बी का साइज़ हुआ है। आप देख सकते हैं कहाँ तो इसका एक एम बी भी साइज़ नहीं है और कहाँ साढ़े चार एम बी में इसका साइज़ इंक्रीज हुआ है। और आपके पास जो पिक्चर है और भी ज़्यादा आठ एम बी दस एम बी तक उसका साइज इंक्रीज हो सकता है। अभी मैं आपको जूम करके थोड़ा दिखाता हूँ। जैसे आप इसको जूम करके देखोगे तो आप ये चीज़ चेक कर सकते हो कि इसके कहीं से भी पिक्सल नहीं फट रहे हैं। जब पिक्सल फट जाते हैं ना, क्वालिटी थोड़ी बेकार हो जाती है, तो आप वो चेक कर सकते हो इसके पिक्सल कहीं से भी नहीं फट रहे हैं, पिक्सल भी इसके बहुत अच्छे आ रहे हैं। तो इस तरीके से आप थंबनेल, फोटो, बैनर, लोगो, इन सभी चीज़ों के जो साइज को इंक्रीज कर सकते हैं। ये बहुत आसान सा तरीका मैंने आपको बताया है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगेगी। वीडियो अच्छी लगी तो यार वीडियो को लाइक कर दीजिए। यार चैनल को अगर अब अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया ना तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं फिर किसी और नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching and bye.